नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीतू और मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Jitu revolutionary farmer में। तो Handa Breeding Farm युवा साथी हैं हांडा और गांव है इनका Harita, जिला है इनका Hisar. वहां पर ये देख सकते हैं जो इन्होंने बच्चे और जो नंदी तैयार किए हैं हरियाणा नस्ल के, वो काफ़ी काफ़ी लाजवाब। ये देखें तो जो हमारे वेदों में कहा गया है कि गोवंश का एक शुद्ध नस्ल का नंदी तैयार करना और उससे नस्ल को बढ़ाना, वो कुछ ठीक उसी प्रकार से है जिस प्रकार से आप सौ अच्छी नस्ल की शुद्ध नस्ल की गायें तैयार करते हैं। तो नंदी अपने जीवन काल में उस नस्ल को काफ़ी ऊपर उठाता है, काफ़ी अच्छे बच्चे और शुद्धता के साथ बच्चे इस पृथ्वी पर ला पाने में जो अहम योगदान है, अहम सहयोग है, वो है नंदियों का। तो यहाँ पर ये जो पहले नंबर पर जो इनका सांड है, माजरी आश्रम से महाराज जी के पास से लाया गया था। इसका जो बाप है भव्य सांड है, भव्य लंबा चौड़ा हट्टा कट्टा सांड है। गुजरात के एक अच्छे गोपालक ने उसके इक्यावन लाख रुपए लगाए थे और उसी का ये बेटा है। और माँ है इसकी नॉर्मल दाने चारे में 16 लीटर दूध उत्पादन क्षमता। वो एक पूरी कंप्लीट वीडियो उस समय जब इसे योगेंद्र नाम के इस सांड को वहां से लाया गया था, तब उसकी पूरी जो पेडिग्री जो है उसके बारे में जो एक जानकारी है वो दी गई है। और ये देखें पुट्ठे की जो बनावट है वो बिल्कुल सुस्पष्ट सुस्पष्ट मजबूत पुट्ठा और गोलाई लिए हुए पुट्ठा, बहुत ज़्यादा सेया पुट्ठा नहीं है। मतलब गाय को गर्भित करता है उस समय अगर ज़्यादा ढलान बनती है तो फिर वो सांड पीछे गिर जाने के चांस उसके ज़्यादा रहते हैं। तो इस तरह का कोई अवगुण नहीं देखने को मिला। और उस समय जब महाराज जी ने उनको इनको ये सांड दिया था उस समय इस तरह से दाग इसके चिन्हित किया गया था। तो ये देखें ये जो बुल है, उसके बाद ये जो बच्चा है, दिखाएं दिखाएं एक बार चला करके और फिर जाने दें इसको दूध पीने के लिए। आप बॉडी स्ट्रक्चर देखें, ये देखें हम्प की पोजीशनिंग जो है वो देखें। और अब मैं बताना चाहूँगा इसका जो बाप है वो कौन है। तो इसका बाप है शक्ति। तो शक्ति से इसका गर्भ धारण करवाया गया था इसकी माँ का। और फिर ये बछड़ी जब इनको प्राप्त हुई, एलएसडी की चपेट में आई थी, लंपी स्किन डिजीज जो दाग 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 इस तरह से हो जाते हैं वो ज़रूर हुए थे, लेकिन अभी ठीक है, दाग के जो निशान हैं वो अभी हैं। और अभी आपने जानकारी दी कितने महीने की हो रखी है और अभी भी माँ का दूध पीती।
जीतू भाई सारे देशवासियों को Handa डेयरी फार्म की तरफ से राम राम।
जी जी जी।
भाई जी अभी आठ महीने की होगी है और जिस टाइम ये एल एस डी तो बीमारी आई ना भाई जी, इसके मुंह के अंदर पेट के अंदर भी है ना छाले हो गए थे।
अच्छा। हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
लगभग एक महीने इसका ट्रीटमेंट चला है।
जी।
परमात्मा ने इसकी जिंदगी मेरे को मेरे नसीब में थी।
हाँ हाँ।
आज ये देख लो सुस्पष्ट बिल्कुल हष्ट है।
ठीक है। अष्टपुष्ट है, एल एस डी की चपेट में जरूर आई थी, लेकिन उसके बाद भी आप देखें नस्ल की शुद्धता में कहीं कोई कमी अगर आपको दिखती हो तो डायरेक्ट शक्ति की बेटी है ये।
शक्ति
डायरेक्ट मीटिंग इस गोधन की वहां पर हुई थी और उस समय जी।
एक और बताता हूँ भाई जी, जिस टाइम एक महीने ही थी ना, कोई नूर हीरा भी फैलता भाई जी।
हाँ।
अगर परमात्मा ने एलएसडी नहीं लगाई होती, आज करण के बराबर होती भाई जी।
अच्छा। हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये देखें, इस गोधन की बेटी है चंद्रिका और चंद्रिका की ये बहन बनी और फादर साइड है शक्ति और इस गोधन ने जितने भी बच्चे दिए एक से एक, प्रताप जो है वो इसी श्वेता का ही बेटा है।
भाई जी देखो, मैं बताता हूँ, पहले आपके पास है चंद्रिका, उसके बाद में प्रताप, उसके बाद में करण, उसके बाद में ये।
हम्म हाँ हाँ। ठीक है। ठीक है। ये बच्चिया, ठीक है।
और दूसरी बात और बताता हूँ भाई जी,
हाँ हाँ ये देखें, इसी का, इसी गौ गौ का पिछला ब्यांत का जो बेटा है उसको यहाँ पर देख सकते हैं। टिपिकल जो हरियाणा का फेस होता है वो देखें।
हाइट देखो भाई जी इसका, पूरी देखो, मेरे हाइट से अंदाजा लगा लो, मेरी पांच फुट ग्यारह इंच हाइट है भाई।
हाँ हाँ हाँ। जी।
ये देखो, और शरीर देखो, ये
हाँ हाँ। हाँ। तो ये देखें, योगेंद्र थोड़ा मेरी आवाज से नाराज जरूर है।
ये देखो शरीर शराफत देखो भाई जी,
हम्म। ये देखें, हाइट काफी काफी लाजवाब है इसकी, क्योंकि श्वेता की जो हाइट है पीछे आप देख पा रहे हैं वो काफी अच्छी है।
ये देखो भाई जी। एक बात और देखो, जिस टाइम मैं पहली बार Breeding farm पे आप, आपकी गुरु मान के, आपको सब कुछ मान के मैंने स्टार्ट किया, लेकिन मेरे को उस टाइम ब्रीडिंग का पता ही नहीं था।
जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ये थोड़ा कमजोर था, इसको दूध तो जरूर पिला गया भाई, जिसकी केयर नहीं हुई मेरे से, और लेकिन परमात्मा ने फिर एक ऐसा टाइम आया, फिर इसकी केयर भी अच्छी हुई है, बड़ा भी बहुत अच्छा।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। जी।
और इसकी माँ दूध बहुत लंबा टाइम देती है भाई जी,
जी जी। तो ये देखिए आठ महीने की है आ, ये बछिया और अभी भी दूध जो है वो अच्छा खासा इसको देती है, पिलाती।
और तीन महीने के लगभग। हाँ, अब की बार महाराज जी से प्रेग्नेंट है भाई जी, महाराज जी से।
अच्छा।
ये नीतू रानी और मेरी गुराना वाली तीनों महाराज जी से प्रेग्नेंट है।
हाँ हाँ। ठीक है। अच्छा, इस योगेंद्र जो नंदी महाराज हैं उसी से इस बार गर्भित इनको करवाया गया है।
फिर बना, बताना चाहता हूँ भाई जी,
तो पहले जो एक इनके सामने चुनौती थी कि अच्छी नस्ल विकसित करना है, लेकिन सांड था नहीं तो पिकअप में चढ़ा करके इतनी दूर भेजते थे और फिर उसको गाभिन करवाते थे।
भाई जी एक बात फिर कहना चाहता हूँ, महाराज जी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ, हाथ जोड़ के लेके आया हूँ।
जी जी। हाँ हाँ हाँ।
अगर महाराज जी कहेंगे नुका भाई तीन साल के लिए लेके आ रहा हूँ, मेरे को बिल्कुल कॉस्ट ऑफ फ्री उन्होंने दिया, लेकिन मैं मेरी श्रद्धा से उनको कुछ भी दे के आया हूँ।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। ठीक है, बहुत बढ़िया।
एक और बता देता हूँ भाई जी, महाराज जी अगर कोई भी कहेंगे इनमें से कोई भी नंदी लेना चाहे, मैं फ्री उनको देने के लिए तैयार हूँ।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। ठीक है। तो ये देखें, कर्ण जो है बुल डायरेक्ट मेटिंग श्वेता पंचायती नंदी का ये बेटा है फादर साइड से, और फर्स्ट टाइमर उसकी जो बेटी है तेरह लीटर तक दूध आराम से निकाला है। उस सांड का ये बेटा है, डायरेक्ट मेटिंग से हुआ था। कर्ण मजबूत। और ये देखें, ये जो इनका बुल है, उसके बाद अगला जो सांड है उसको जी, ये सब बच्चे इन्होंने तैयार किए हैं।
ये गुराना गौ से लेके आया था भाई जी।
आप इस चीज़ को देखें, आ, उस समय जो सांड प्रयोग किया गया था उस गोधन के ऊपर, इसकी माँ जो है वो वहाँ पर है, काफ़ी काफ़ी लंबे समय तक दूध देने के लिए जानी जाती है। और यहाँ से पुष्कर मेले में गई थी और 16 लीटर वहाँ पर दूध निकाला था और इक्यावन हजार रुपये की धनराशि ये जीत कर आई थी। ठीक है, उसका बेटा है ये। ठीक, हाँ हाँ,
उसी का बेटा भाई जी। और आज ये लगभग साढ़े पंद्रह सोलह महीने का हो गया।
अच्छा,
बाकी इसकी माँ अब भी दूध दे देती है, लेकिन हमें ड्राई करना पड़ा क्योंकि इसकी माँ की पूरे शरीर की है ना, इन्होंने कैल्शियम है ना खींच ली पूरी, क्योंकि इसकी माँ ने बहुत लंबा टाइम दूध दिया भाई जी।
ठीक है, हम्म हम्म <coughs> ठीक है, ठीक है। तो ये देखें, उसके बाद अगली जो बछड़ी है, थनों की बनावट आप काफी अच्छी देखने को मिली।
आज ये देखो,
ठीक है, और वो देखें, वो जो बछिया है वो अपनी माँ से अभी भी दूध पी रही है। ठीक है, बताएं।
ये भाई जी अपनी थार पार कर बच्ची आ गई है और एक नंबर पे इसकी माँ, और सातवें महीने इकतीस तारीख प्रेग्नेंट है, सतहत्तर तिरानवे से प्रेग्नेंट है वो, अभी मान लो बीस अठारह बीस दिन बाकी है, उसी की बेटी है
अच्छा, एक नंबर पर इसकी माँ है और उसी की सतहत्तर तिरानवे बुल से। ठीक है, अच्छा, और ये जो है,
ये। जित्तू भाई जी आपके पास एक सबसे पहली गाय आई थी सबरी, और जो नवीन भाई हैं उनके रिश्तेदारों ने गाय आपने फ्री ऑफ कॉस्ट दी थी।
हाँ, हम्म हम्म हम्म,
वो बहन जी एक ओलंपिक में खेलने के लिए गई थी, नाम तो मेरा उनको याद नहीं है।
हाँ हाँ
वो बोले हांडा भाई आप ये गाय वापसी ले जाओ, तो उन्होंने मेरे को गाय दी, उसी का बेटा है, इसका बाप father side राजा।
हाँ हाँ, ठीक है। तो father side direct mating से शबरी जब ज्ञाभिन हुई थी तो राजा से हुई थी और उसी का बेटा ये है। फादर साइड जो है राजा, जो कि गांव इमलोटा से लाया गया था, और माँ का जो दूध है 18 किलो आ, कुछ ग्राम, 700 है या 600 है, माफ़ी चाहूँगा मुझे ठीक से याद नहीं, 18 किलो प्लस इसके बाप की माँ का दूध था। और इसका बाप जो बेटा है राजा एच नौ सौ तिहत्तर हरियाणा का सांड है, तो डायरेक्ट मेटिंग है। और इस बछड़े की जो माँ के अंदर एक और खासियत थी, दूध जब निकालते थे तो कभी झाग नहीं बने और घी, सर्वाधिक घी उस गाय के नीचे हमें देखने को मिला था जब उसको बिलोते थे। और जिस दिन वो यदुवंशी गौशाला से गई उस दिन बिल्कुल घी जो था वो बिल्कुल डाउन आ गया था। तो इसकी माँ जाते ही आ, घी की उत्पादन जो था वो बिल्कुल कम हो गया था। तो इसकी माँ दूध 12-13 लीटर तक ही देती थी, लेकिन घी की क्वांटिटी थी वो काफ़ी अच्छी थी। तो उसी का ये बेटा है फादर साइड राजा यदुवंशी गौशाला से। अगला अगला बताएं।
ये नीतू रानी का बेटा भाई जी, डायरेक्ट मीटिंग राजा से, और लगभग चार महीने लगातार कंटिन्यू, हर महीने फिर ड्राई, फिर यहाँ से लेके जाता फल।
अच्छा, जी जी जी, राजा से, ठीक है जी। तो तकरीबन वो जो पीछे इसकी माँ है बड़े हम्प के साथ, वो जो है वो नीतू रानी है। और उसकी जो डायरेक्ट जो गर्भाधान हुआ था वो राजा से, और बताना चाहूँगा चार या पांच बार लगातार फ्री थी, लेकिन फिर अपने आप रुक गई और फिर ये इस बछड़े को जन्म दिया था।
और इबकी बार देख लो भाई जी, एक और बता देता हूँ, इबकी बार महाराज जी से एक बार ही हुई थी और एक बार में डट गई।
हाँ हाँ, एक बार में ही रुक गई।
जिसके पास अगर कोई नस्ल सुधार का काम कर रहा है ना, अगर नंदी की व्यवस्था नहीं है ना, तो नस्ल सुधार नहीं हो सकती भाई जी।
तो नस्ल सुधार नहीं कर सकता, इस चीज को आप समझें।
और रही कहते
और ये काफी संयम और काफी सब्र का कार्य है। तो ये जो बछड़ा है चार या पांच या छह बार इसकी माँ गाभिन हुई थी और फिर रुकी थी, फिर ये बछड़ा है।
क्या भी
हम की पोजीशनिंग देखें और बिल्कुल डिट्टो फादर की तरह इसका फेस कट है। ले एक बार इधर करना, ले ले, ये देखें राजा का जो फेस कट था बचपन में बिल्कुल सेम इसके ऊपर था। तो एक बछड़ा ये है, हालांकि बचपन में थोड़ा सा जो है इसकी केयर कम हुई है। राजा का ही ये बेटा है और राजा का ही ये बेटा है। ये घी लाइन का मैं इसको जरूर कहूंगा, ये नीतू का बेटा है जी।
मैं वादा करता हूँ भाई जी आपको, दोनों करण और अर्जुन ये नाम रखूंगा दोनों के।
अच्छा,
जिस टाइम आज से सात महीने बाद में अगर इनमें कोई फर्क बता दे तो मेरा नाम बदल दियो भाई जी, दोनों को सेम डिटो कॉपी बना दूंगा।
हाँ हाँ, ठीक है, ठीक। तो आया उस समय काफी कमजोर था, इसको शुरू से अच्छा पोषण मिला है, इसको थोड़ा अभी मिला है।
हाँ अब भी मिला भाई जी इसको तो।
टेस्टिकल्स आप देखें, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं देखने को मिली।
ये देखो
बस बस बस, और शांत है बिल्कुल।
बिल्कुल, ये देखो,
दिखाएं, नीचे बैठ के दिखाएं,
ये देखो बिल्कुल शांत है।
ठीक है। तो ये देखें, एक दो तीन चार, चौथे नंबर पर बछड़ी, पांचवा छठा बछड़ा और फिर एक और बछड़ी और उसके बाद एक और बछड़ी। इनकी डिटेल और बताएं, ये किस गऊ की आपने तैयार की है?
ये भाई जी मैं गोलू खरकड़ा से लेके आया था पिचासी हजार रुपए की, उसी की बेटी है, आज लगभग पंद्रह सोलह महीने की।
अच्छा अच्छा, ठीक है,
ये देखो जिस टाइम ये पैदा हुई उस टाइम ये भी एलएसटी की दिक्कत नहीं आई भाई जी, बहुत दिक्कतें आई उस टाइम मेरे पास, मान लो काफी आई।
हाँ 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 हाँ, अच्छा अच्छा, चुनौतियां काफी हैं जी जी,
फिर लेकिन परमात्मा ने देखो उसके भी इसके इसके कम हुई थी भाई जी, करण के भी हुई थी, सारों की हुई थी।
अच्छा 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 अच्छा,
फिर लेकिन मैंने उसके बाद काली मिर्च और घी लगातार कंटिन्यू एक हफ्ते तक दिया, उसके बाद में बिल्कुल आराम है।
हाँ हाँ, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये देखें अगली जो बछिया है उसके बारे में और बताएं।
आज चौदह महीने की हुई भाई जी, और करण से चार दिन पहले प्रेग्नेंट होगी भाई जी, क्योंकि ये वहां थी करण के पास ही।
अच्छा, हम्म, अच्छा, एक सवा साल की तकरीबन बच्चियां अगर आप उसको ठीक पोषण देते हैं तो गाभिन हो जाती हैं।
और बिल्कुल
हालांकि करवानी थोड़ा सा नहीं चाहिए, थोड़ा सा समय अगर और निकल जाए तो ठीक रहता है। तो ये देखें गठीला बदन या गठीला शरीर इस गोधन का है, बिल्कुल बंधा हुआ शरीर
और बाकी और इसकी माँ के चौदह पंद्रह लीटर दूध था भाई जी।
दूध था। और ये देखें शांत स्वभाव में बिल्कुल मासूमियत जो चेहरे पर है। और डाटा गुराना गौशाला से लाई गई थी इस गोधन को आप देखें, बहुत बढ़िया।
और उसके बाद अगली जो गऊ है उसके बारे में और बताएं, जो आपकी ब्रीडिंग जो गऊ है जिनसे आप नस्लें तैयार कर रहे हैं।
भाई जी ये ब्रीडिंग ये देखो, ये बताता हूँ भाई जी, ये गाय मेरी नहीं है भाई, ये हिम्मत सर है अपने गांव से सर खबरा से।
जी। अच्छा। हाँ हाँ। ठीक है।
ये उन्होंने गाय पिछले साल पिचासी हजार रुपये की ली थी और जन्म देते इसका बच्चा मर गया।
अच्छा। ठीक है।
इसने आठ नौ लीटर दूध दिया, लेकिन हिम्मत भाई कहते हैं हांडा भाई मैं दो तीन टाइम मिल्किंग करके आया उसकी, नौ दस लीटर दूध टाइम का है, एक टाइम का है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। एक टाइम का है। जी जी जी। इस इस
और उन्होंने आश्वासन दिलाया, उन्होंने बोला हांडा भाई मेरे कहने से आपका कोई पैसा नहीं लग रहा, बाकी मैं तो सेवा कर रहा हूँ भाई जी एक साल से लगातार कंटिन्यू।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और इसकी बार परमात्मा ने चाहा अगर हिम्मत भाई की बात सच्ची हुई तो इसके दो टाइम मिल्किंग जरूर कराऊंगा भाई।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। बहुत बढ़िया। तो कितना अ, अभी कितने महीने की गाभिन है?
अभी साढ़े सात महीने की क्या बना भाई जी,
साढ़े सात महीने की गाभिन है। ठीक है, ठीक है। तो एक बछिया।
कहते भाई जी वो आपकी भाषा बता देता हूँ, हाइब्रिड बोले ज्यादा सहज चाहिए इटालियन मक्खी लेके आए, ज्यादा बीज पैदावार की हाइब्रिड है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ये देखो नीतू रानी जी बताता हूँ आपको डिटेल।
हाँ हाँ।
इतनी बार तीसरी बार ब्याह होगी भाई जी।
हाँ हाँ।
कोई भी भाई जिस दिन पंद्रह दिन की पंद्रह दिन की ब्याही हो, अगर सोलह प्लस में दूध हो तो मान जियो, और बाकी पांच महीने दूध देती है भाई जी, और पांच महीने दूध देने के बाद में दो महीने बाद में प्रेग्नेंट होती है।
नहीं, आपके पास तीसरी बार। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
बताओ पंद्रह सोलह लीटर दूध देसी गाय के अंदर फॉल्ट है भाई जी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और रही बात नीतू रानी पटवारी जी को दी थी, और इसकी बार पटवारी जी दो लाख रुपए दे रहे थे, और मैंने ये दो, एक और दो एक पुराना ये इस डेयरी को बोल दी भाई जी, तब तक जन्म मृत्यु निश्चित इसी फार्म पे इनकी, किसी को सेल नहीं करूंगा।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। नहीं दी। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ। बहुत बढ़िया। ठीक है, तो ये देखें, ये जो नैतिकता के साथ गोपालन करना ये कहीं न कहीं काफ़ी चुनौतीपूर्ण है। तो ये जो इनका बुल है, आशा करते हैं कि इसके जो बच्चे आए वो अच्छे, एक से बढ़कर एक आए। और ये इनका हाँ
और रही भाई जी, कोई भी भाई अगर महाराजी से प्रेग्नेंट कराता है फ्री ऑफ कॉस्ट, किराया लगाओ, अपनी मीटिंग करा ले जाओ, अच्छी गाय हो बस।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। करा ले जाओ। ठीक है, ठीक है। तो ये देखें, शक्ति ब्लड लाइन की एक और बछिया जो हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो जेनेटिक्स जो हैं, क्रोमोसोम्स की जो आ, एक पेयरिंग बनती है, तो वो कह पाना मुश्किल है। मैंने वीडियोस के माध्यम से पहले भी बताया है कि 70% बच्चे जो हैं वो सफ़ेद आते हैं, 20% लाल आते हैं और 10% काले रंग के आते हैं। ये आज हमें सीखने की और शोध करने की आवश्यकता है। तो ब्रीडिंग के ऊपर समर्पित भाव से अगर काम किया जाए तभी जाकर के भारतीय गोवंशों का अच्छा विकास हो सकता है। गिर नस्ल के ऊपर जिस प्रकार से वहाँ पर काम किया गया, इसीलिए आज पूरे भारतवर्ष में गिर का एक अच्छा जो है वो नाम सुनने को मिलता है, जबकि अन्य जो नस्लें हैं वो कहीं ना कहीं गुमनामी में चली गई, क्योंकि अच्छे जो गोपालक थे उनको विकसित करने में आगे नहीं आए। तो ये देखें, हाँ, एलएसडी के दाग ज़रूर हैं, अन्यथा सांचा जो है Haryana breed का और ना भी आप देखें। बिल्कुल सपाट और हम्प की पोजीशनिंग और हम्प की जो बनावट है, ये देखिए। ठीक है तो इतना अच्छा गोधन दिखाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much और जो युवा साथी आए हैं जयपुर से तो एक बार इनका भी तजुर्बा मैं आपके सामने ज़रूर रखना चाहूँगा। तो आपने बताया कि दुर्गापुरा दुर्गापुरा जैसी गौशालाएँ हैं जयपुर में, जहाँ पर दूध क्या भाव जाता है?
जी। वहाँ पर नब्बे रुपये से एक सौ बीस रुपये लीटर तक जाता है।
अच्छा पर और डोली ले, डोली लेकर के लोग पहले ही खड़े रहते हैं, दूध निकलता है और मात्र पाँच मिनट के अंदर पूरी डेयरी से दूध साफ।
जी। जी जी जी। पहले खड़े रहते हैं वहाँ पाँच मिनट में पूरी डेयरी से दूध साफ। जी।
और वहाँ पर आपने बताया कि ज़्यादातर जो हैं थार पार कर गए हैं तो वहाँ पर अगर कोई बछड़ी लेना चाहे तो क्या कुछ दाम वो मांगते हैं?
जी जी। वो वहाँ पर इक्यावन हज़ार से पिचहत्तर हज़ार, दो लाख रुपए वो दाम मांगते हैं और ये बछड़ी पिचहत्तर हज़ार पिचहत्तर हज़ार, वो एक लाख से ऊपर।
नहीं, बछड़ी बछड़ी जो दूध से उगती है, पिचहत्तर हजार। और ग्याभिन बछड़ी अगर है तो एक लाख से ऊपर।
जी।
और अगर कोई गाय लेना चाहे
वो डेढ़ लाख से दो लाख तक की।
डेढ़ लाख से दो लाख, तो उन्होंने आपने बताया कि पहले तो वो हाँ ही नहीं करते कि कोई गाय अवेलेबल भी है।
जी, पहले वो हाँ नहीं करते कि वो मना करते हमें देनी नहीं है।
अच्छा
फिर बाद में
फिर उसके बाद में डायरेक्ट यही बोला जाता है कि अगर बाई चांस ज़ोर ज़बरदस्ती मतलब कि पूछा भी जाता है अगर हम ज़्यादा मतलब कि इच्छुक हो लेने के तो वो यही बोलते हैं तो फिर एक डेढ़ लाख डेढ़ लाख तो कम से कम ही लेके चलते हैं।
अच्छा, हायर साइड में क्या दिखता है?
दो ढाई लाख
डेढ़ लाख तो उनकी स्टार्टिंग रेंज है, और ऊपर की तरफ अगर जाए तो
तो तीन चार के आस
ढाई तीन चार लाख तक जाते हैं फिर।
अच्छा, तो ये व्यवस्थाएं वहाँ पर हैं।
जी।
तो आपने बताया कि आपका जो फार्म है वो वैशाली के आसपास है, वैशाली नगर के आसपास है।
जी, वैशाली नगर के पास। जी।
तो एक तरफ तो जयपुर में दुर्गापुरा के आसपास सौ रुपये लीटर तक दूध जा रहा है और आपका मात्र पैंतालीस, कारण?
जी जी। हमारे पास में ये कि वहाँ पे जो एच एफ की क्वालिटी गाय आती है, उनके कई डेयरी फार्म पास में होने की वजह से वो तीस से पैंतीस रुपये लीटर में अपना दूध सेल करना शुरू कर देते हैं।
हाँ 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 हाँ। नहीं तो वो जो आते हैं, जो कस्टमर आते हैं, वो इस तरह के हम्प नहीं मांगते कि इतना सुंदर थुई हो या देसी गोवंश हो, वो सिर्फ उनको कोई मतलब नहीं है।
जी।
क्वालिटी की या फिर उसके बारे में उनको जानकारी नहीं है।
उनको क्वालिटी से वो इतने जागरूक नहीं इस चीज़ के बारे में अभी कि देसी गाय में क्या क्वालिटी है और एच एफ में क्या क्वालिटी है।
हाँ हाँ। अच्छा, आपको क्या लगता है, आप तो लंबे समय से पशुपालक रहे हैं, क्या आपको फर्क लगता है देसी में क्या फर्क है?
जी जी जी।
आपने आपसे वार्तालाप के दौरान जो मैंने जाना कि आपके फादर साहब पहले बीस भैंसे रखते थे, लेकिन वो फिर कम कम हटाते हटाते हटाते,
देसी में यह है कि देसी गाय जी जी। कम करते करते वो पिछले तीन से चार साल में देसी गाय का काम कर रहा है।
कारण?
कारण ये कि जो भैंस है वो एक तो महंगी ज़्यादा है, उसका अभी महंगी भी ज़्यादा है, एक से डेढ़ लाख से शुरू होती है भैंस, उसका खाना महंगा पड़ता है, रख रखाव महंगा पड़ता है।
हाँ हाँ, अभी हाँ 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 हाँ। अच्छा, रख रखाव काफी महंगा है।
और देसी गाय ये है कि धूप में ना तो ये हाँफती है, इसको खाने के लिए कम चाहिए और दूध भी स्वादिष्ट भी लगता है इनका।
अच्छा। हाँ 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 हाँ।
और भैंस का यह है कि अगर बिगड़ गई तो वो किसी काम की नहीं है।
हाँ हाँ। अच्छा तो आपको लगता है कि आने वाला समय देसी गाय का होगा?
देसी गाय का होगा, बिल्कुल सौ परसेंट देसी गाय का होगा।
पक्की बात है। अच्छा ठीक है। तो अंत में एक सवाल और जो बीच में रह गया था, एच एफ और देसी गोवंश में क्या अंतर है? दूध तो वो ज्यादा देती हैं।
एच एफ का दूध इनके मुकाबले पतला ज़्यादा आता है और एच एफ की गाय बीमार ज़्यादा होती है।
अच्छा। अच्छा।
वो जितना, क्योंकि उसके ये जितना खिलाओगे उतना दूध पूरा निकाल देगी, उसके ना तो शरीर के कुछ लगेगा।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
वो तीन से चौथे ब्याह के बाद वो किसी काम की नहीं एच एफ की गाय, वो किसी काम की नहीं।
अच्छा।
यह है कि
और ये अपनी देसी कितनी कितनी बार तक ब्याह जाती हैं?
अपन ये ब्याह वो दस से बारह ब्याह तक ब्याएगी और दूध भी अच्छा देती है।
अच्छा। अच्छा।
इनका दूध गाढ़ा आएगा एच एफ के मुकाबले।
हाँ हाँ। अच्छा।
इन गाय का दूध बिल्कुल माँ के दूध के बराबर ही माना जाता है।
तो ये तो गाढ़ापन या जो पतलापन है ये तो हम नज़रों से या वैसे अनुभव कर सकते हैं, लेकिन इनके अंदर और जो पोषक तत्वों का इनके अंदर भंडार जो दूध के अंदर देखने को मिलेगा वो शायद हम आंखों से आंखों से नहीं देख सकते हैं।
जी जी भंडार होता है। हमारे जो वेद शास्त्र है उनमें भी इन्हीं गायों को प्राथमिकता दी गई है,
प्राथमिकता नहीं, जिक्र ही इन्हीं गायों का है, उनका कहीं कोई जिक्र नहीं है।
इन्हीं का है, उनका कहीं नहीं है।
तो ये चीजें हमें युवा साथी, शुभ नाम एक बार फिर मैं आपका जानना चाहूँ, हेमराज चौधरी, आ, जगह लोकेशन एक बार फिर बताएं।
हेमराज चौधरी जी, वैशाल नगर जयपुर, जयपुर,
वैशाली नगर जयपुर। और थोड़ा पर्टिकुलर अगर आप बताना चाहें तो।
Dhawas Ajmer road Hirapura by Hirapura Ajmer road bypass
अच्छा, कोई आपसे दूध लेना अगर चाहे तो किन नंबरों पे संपर्क करे आपसे?
जी। तिरसठ पिचहत्तर तिरानवे पिचासी जीरो छः।
अच्छा, ये संपर्क सूत्र हैं।
जी
अच्छा, तो ये देखें इन्हीं के युवा साथी यहाँ पर आए हैं, देसी गोवंश शायद एक या दो लेकर के जाएंगे, तो इन्होंने वहाँ का तजुर्बा बताया है। और एक चीज़ और, जो जयपुर है वो तो पत्थर से घिरा हुआ है, चट्टाने वहाँ पर हैं, अरावली की पहाड़ियाँ वहाँ पर हैं, तो वो तो वो तो ज़्यादा गर्म हो जाता होगा।
जी जी जी, चारों तरफ अरावली पहाड़ी से घिरा जी।
आपने यहाँ पर आकर के बताया कि यहाँ पर कुछ ठंडा महसूस कर रहे हैं, और वहाँ पर जो आप अभी जो आए थे वहीं पर अभी से गर्मी ज़्यादा है,
यहाँ पे ठंडापन है जी। अभी इससे गर्मी बहुत ज़्यादा है वहाँ।
भूगर्भीय संरचना इस तरीके की बन चुकी है क्योंकि वहाँ पे
बहुत ज़्यादा है।
अभी जो पहाड़ियाँ है वो
पथरीला इलाका है, यहाँ पर
हाँ हाँ, तो वो
गर्म जल्दी हो जाते हैं दूध,
मिट्टी है तो।
गर्म जल्दी हो जाता है, और फिर इतनी गर्म जलवायु में एचएफ को वहां पर रखा हुआ है,
वो उनके लिए कूलर पंखे लगा रखे जिससे वो ठंडा माहौल हो सके उनके लिए।
फिर भी चाहे कितना भी हो वो होंकती तो होंगी, होंकती होंगी।
और फिर भी वो कितना भी हो फिर भी वो दस बजे तक तो ऐसे जीभ बाहर निकल जाती है, आपते आपते लार टपकती रहती है।
हाँ, और वो लार उनकी टपकने लग जाती है मुंह से।
जी
तो इतना जब स्ट्रेस में एनिमल है तो उसका तो स्ट्रेस लेवल, स्ट्रेस हार्मोन्स दूध में भी आएंगे आएंगे।
जी, वो यह है कि वो हर दस से पंद्रह दिन में डॉक्टर आता रहता है।
जब हम अल्कोहल जब हम अल्कोहल पी लेते हैं तो अल्कोहल में यूरिन टेस्ट अगर करते हैं तो उसमें अल्कोहल आता है।
जी जी जी, अल्कोहल आता है,
तो उसी प्रकार से जो पशु या ये कोई इंसान अगर स्ट्रेस में है तो वो स्ट्रेस हार्मोन्स उनके दूध में शत प्रतिशत आते हैं। तो ये अद्भुत जानकारी इन युवा साथियों ने दी और आंडा सर को यहाँ पर देख सकते हैं।
वो हंड्रेड परसेंट आएगा।
तो इतना अच्छा गोवंश दिखाने के लिए और इन युवा साथियों से मिलवाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, thank you very much.